हेलो मेरे प्यारे भाही लोगों कैसे है आप सब लोग यार तो सभी एस फिरेंट भाही लोगों को एक प्यारी सी गूर्निंग और हैवनाइस जे मेरे सभी फ्रेंड्स को तो कैसे चल रही है यार आप लोगों की तैयारी कमेंट में बताना ठीक है तैयारी करो अच्छे से और तो बीच बीच में आते रहेंगे देखने के लिए ठीक है बाकी यार मैं एक चीज और करना चाता हूं सभी लोगों से कि देखो दोस्तों आज का टाइम ऐसा है कि आपको दोनों तरफ से स्टॉंग बनना पड़ेगा mentally भी और physically भी आपको श्टॉंग बनना पड़ेगा ठीक है तो जितना workout कर सकते हो तो करो जब free time रहता है workout करो morning में उठके तो सबसे बहले में यह करो वर्काउट किया करो ठीक है उसके बदेगो mentally health तो आपकी बिल्कुत सही हो जाएगी जब आप बढ़ रहे हो ठीक है लेकिन physically के लिए भी स्टॉंग होना चाहिए है ऐसे पढ़ने का कोई फायदा नहीं कि आपकी body कमजोर है physically आप बहुत वीक हो है ना कुछ फायदा नहीं होने वाला है होना चाहिए ना लगना चाहिए कि हां यार दोनों तरब से भाई स्टॉंग तो आज का time वही है कि दोनों तरब कि अगर नहीं हो तो बनो यार और कावट नहीं रहा है है पागल नहीं होना ठीक है ऑक पागल नहीं होना कि एक zero कम नेखिकल जाएगा ठीके आराम से निकल जाएगा यहीझवीच चोबिस गंटे तो जब मॉनिंग में उड़ते तो फिटनिस के लिए अपनी एक्सराइस किया करो योगा योगा जो भी तुम्हें करना है वो किया करो तो अभी तक मैंने बरस किया थे ठीक है तो पहले ब्रेक फाश कर लिए आप परस कर रहा हो तो फोता है आगे पीचे चलता है ठीक है और एक और बात प्रूचनी थे यार किया आपके टूथपेस में नमक है अगर नहीं है तो मेरे टूथपेस में जादा नमक है तो मैं आपको दे सकता हूं ठीक है अब यार दोस्तों ना लाइट चले गई और भार का मौसम देखलो अभी पारिस लगी हुई पूरा मौसम बदला हुआ है सोचा तब तक आप लोगों से थोड़ा बाते कर लेता हूं ठीक है दोस्त दो चार बाते थी जो मेरे फ्रेसर स्वाइल हो गया उनसे करने थी देखो तो अबर कॉन्पिडेंस में तो बिल्कुल मत रहना मैं आपको यह कहूंगा ठीक है और छो कोड़े एक्जाम में कॉम्पिटीशन बहुत जादा है बहुत जादा मजाक में मत ले ना दोसिस बात को पता है कितने फॉर्म भरे गए थे फिछली बारी धाई लाग प्लस फॉर्म भरे गए थे पुलिस कॉंस्टेवल के लिए कम से कम दो लाग वच्छे पेपर देने आ सीटे कितने निगली थी 1500 तुम्हें मजाक लग रहा है क्या दो लाग में 1500 सीटे कितना कॉम्पिटीशन है तुम्हें पता भी है पता चलेगा दोस्त और किसी भी एक्जाम को मजाक में मत लो यार मेनत चाहिए दोस्त बहुत जादा मेनत और एक बास समझ लेना दोस्त मेरी अगर आप इस चीज मे घुस गए हो ना चाहते हो कि गौवर्मेंट सीट निकान ली ही निकान ले न दो से लिग बात याद रखना पेसेंस रखना पड़ेगा धहरी रखना पड़ेगा दिमाग में दोनों चीजेँ को लेकि चलना पड़ेगा हो सकता है नहीं हो सफलक् limitation हो सकता है अगली भार्षी भी ना हो क्या करोगे फिर कुछ नहीं सोचा जाता उसके बाद मांड ना बहुत negative हो जाता है पता भी है को पिर आदमी सोचते चलो छोड़ो यहां कुछ ने होने वाला दूसरी जगा चलते हैं तो इतना पेसेंस रखना पड़ेगा दोस्त समझ रहे हो लोग पांच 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 छेचे अटेम्ट देने के बाद भी न लगे पड़े हैं देखो मोटिवेशन होता है पूरा मत मानना दोस्त यार सची बात है यार ये समझ रहे हो तो चाते हो न अगर कि पहले ही अटेम्ट में सेडेक्शन हो जाए तो मजाग में मतलो यार मेहनत करनी पड़ेगी बहुत ज़्यादा पड़ीगी पहले attempt में selection पाना है तो बहुत ज्यादा मेनद करने पड़ेगी और यह चीज़ सोच के मत चलना कि इस पार इस selection नहीं होगा तो छोड़ दूंगा कुछ और करूंगा ठीक है यह चीज मत सोचो अभी ठीक है आगी जो होगा देखा जाएगा अभी फिलाल तैयारी करते रहो ठीक है तो यार दोस्तों अभी मैं आ रहा हूं जट पर टैनले के लिए जश्च अभी लंच किया और टाइम हो चुका है तीन बच चुकी ठीक होगा थोड़ा होता है ना खाना खाने के बाद तैनले का मन करता है यह तो मैं अभी आरखाओं अपने च्छत में इदर से बहुत बढ़िया नजारा दिख रहा है बादल अभी भी लगे होए धूपका तो पता ही नहीं सुभे से बारिस रुकी वी थोड़ा लेकिन बादल लगे होए पूरे यह देखो इदर से भी उस बहुत बढ़िया दिखता यार उपर च्छत से चारो तरवे पहाड़ ही पहाड़ बादल ही बादल दूपका कई पता नहीं है कल आएगी तो ठीक है यह इदर मक्का पूरे खेद में मक्का लग रखा थोड़ा ठैलेंगे और जब खाना पज जाएगा फिर से इस्टेडी करेंगे ठीक है और अकर इस्टेडी नहीं हो पाई तो एक दो गंटा सो जाएंगे क्या करेंगे सो जाएंगे ठीक है क्योंकि अकर रात उठे रहना तो नेंद भी पूरी होनी चाहिए ना हलकी से आखे बंद होनी चाहिए आंकों को भी थोड़ा आराम देना हर चीज देखने है ठीक है थोड़ grands जाया हो चाहिए कर तो दोस्तों यार ऑभी इपिलिंग टाइम में और अब लोग सोच रहो कि मैं जंगल में क्या कर रहा हूं तो मैं जंगल में मंगल कर रहोा है अईसे मिल्कुल मत सोच नहीं कर रहा हूं यार बक रियों कि नहीं कर रोह है आगर फांच वजर तो अभी मजबूरन खोलना पड़ा भूकी तो रहेंगे नहीं है तो फिर लाना पड़ा थोड़ा लेट होगी वैसे रोज भाई लाता है तो सोचा एक टाइम पर मैं चले जाओंगो तो कोई बड़ी बात नहीं वह रोज यार वैसे भी वह सोय होगा था था भी थोड़ा इस अच्छा मेरे दोस्तों तैयारी चल रही है ना अच्छे से पड़ाई करो यार बढ़ी आसे ठीक है जब तक पढ़ोंगे नहीं तो फिर कैसे चलेगा काम फिक जब अच्छे से तयार होगी तभी कुछ होगा नहीं तो फिर हमारी तरह वीडियो बनाते रहोगे मजा कर रहो यार में ठीक है कभी-कभी खुद को भी रोश माल लेता हूं मैं ऐसे कुछ बात नहीं है ठीक है अगर दूसरों को थोड़ा खुसी मिले तो उसमें कोई बुराई नहीं है ना झालो हुआड़ा नहीं है कर दो